प्यारे बच्चों, आजो सिखे आजदी सलाइड. बच्चों, आजदी सलाइड बहुती रोचक जानकारी लेके आई है. आजदा दिन है सोमवार. आजदी मिती है 10 अगस्त 2000 वी. आजदा विचार. तब बच्चों, आजदा विचार है दूसरे आदी मदद करो. हान जी, सानो हमेशा दूसरे आदी मदद करनी चाहिदी है. देखो बच्चों, जो आजदा अपना समा चाल रहा है, सार्यादा साथ निबाउंदा. अते एही समा है अपनी जिम्मेदार्यानू समझन्दा. क्योंकि अपना जो विशव है वो बड़े ही मुश्किल दोर विच्चों देखो बच्चों, दुनिया दे सारे तरम मदद करन दी तरजी दिन देहान. मदद करना हिउम्मे अते एहंकार दा विनाश करना है. एहे नेकी दा एक विशेश रूप है. बच्चों, जित्थे मदद कित्ती जावेगी, उत्थे नेकी जनम लवेगी. आदी काल तो ही मनु दुखनों मदद करन दा उपदेश दित्ता जा रहा है. क्या जानदा है कि एक दीवा जगदा है, ता ओहो हजारां बुझ्योय दिम्यानों जगा दिन दा है. इस परकार जेकर एक कोई अपनी हालत तो दुखी है, ता जेकर दूज्जा उस दी मदद कार दिन दा है, ता उस जिन्दगी देविच हमेशा खुशाली यते खेडा बन्यारंदा है. इस करके बच्चों आपना आज दा जो विचार है दूज्यान दी मदद करो, ता उस विचार ते साननों फूल चड़ाने चाई देहान. चलो गेवदिये ग्यान विज्यान दे प्रशनावल, ता आज दा पहला ज्यान विज्यान दा प्रशन है पारत छड़ो अंदोलन दी अगवाई किस ने कितती? हांजी बच्चों इस दा सई उत्तर है महात्मा गांदी जी ने. हांजी बच्चों इन्ना बारे थोड़ी जानकारी लो महात्मा गांदी जिन्ना दा पूरा नाम महुन दास करमचंद गांदी सीं. बच्चों इन्ना दा जनम 2 अक्तूबर 1869 इस्वी नू गुजरात विच पोर बंदर काठ्या वाड विखे होया. इन्ना दे पिता जीदा नाम करमचंद, माता जीदा नाम पुतली बाई सीं. बच्चों इन्ना ने 1915 इस्वी विच साबर मती आ अंदोलन दी गाल करिये ता एहे अंदोलन वी महात्मा गांदी जी ने शिरू किता सीं. अते जेकर असी पारत छड़ों अंदोलन दी गाल करिये ता एहे अंदोलन 9 अगस्त 1922 इस्वी विच मुंबई विच शिरू किता गया सीं. उस समय महात्मा गांदी जीदा परमुख नारासी करो जा मरो चलो गे वदिये अगला प्रशन ता बच्चो आज दा ग्यान विज्ञान दा दूजा प्रशन है अशोक चक्कर विच किन्या ती लिया हुं दिया हान ता बच्चो इस दा सई उत्तर है चोवी हान जी बच्चो आ है अपने देश दा ती रंगा चंडा अत अशोक चक्कर दे चंडे दी सफेद रंग दी जड़ी पट्टी है एहे उस पट्टी दे उपर बन्या वया है इस दा रंग नीला हुं दा है इस चक्कर दिया चोवी तिलिया हुं दिया हान एहे चोवी तिलिया सानू चोवी कंटे काम करन दा संदेश दिन दिया हान इस दा पाव है कि सानु चोवी कंटे कम करदे रहना चाहिदा है कदे वी हिम्मा तते होसला नहीं हारना चाहिदा चलो गेवदिये आज़दा तीज़ा प्रशन ता आज़दा तीसरा प्रशन है सत्वे देसी महिन्य दा ना की है हाँ जी बच्चो आपा पहला छे देसी महिन्य बारे पड़ चुके हाँ ता सत्वा देसी महिन्य है अस्सू इस बारे थोड़ी जानकारी लो कि बच्चो अस्सू नानक शाहि जन्तरी दा सत्वा महिन्य है एहे महिनना 15 स्तंबर tym 14 अक्तूबर दे विचाले आउंधा है इस महिनने vich 3 दिन हुन देहां इस महिनने दे कुछ खास दिना बारे जानकारि लो की 2 अस्सु यानि 14 स्तंबर नू शुरी गुरू अमर दास जी जोत्ति जोत्समाइशान अते 8 अस्सु नू शुरी गुरू ना महिन्य नू शिरी गुरु राम दासजी दा जनम दिहाड़ा हुन्दा है चलो गेवदिये अगला प्रशन ता अगला प्रशन है रोम्म नंक परनाली विच चार सो कि में लिख्या जान्दा है ता बच्चो आँ देखो आ है रोम्म नंक परनाली दा चार्ट ता इस विच चार सो नू C, D दे रूप विच लिख्या जान्दा है देखो बच्चो आ चार्ट वाड़े सामने है जेकर आप डी नू 500 लिख्यदे हां ते C नू 100 लिख्यदे हां ता ज़दो D विच्चो C नू यानि 500 विच्चो 100 नू को टादांगे ता 400 आ जाएगा ता इस परकार रोमन अंक परनाली विच 400 नू CD दे रूप विच लिख्या जानदा है चलो गे वदिये अगला प्रशन चोवी इंच विच किन्ने फुट हुन दे हान बच्चो ते आननल सुनो चोवी इंच विच किन्ने फुट हुन दे हान बच्चो बारा इंच एक विच वुट दे वराबर हुन दा है ते चोवी इंच किन्ने फुट दे वराबर हुन दे हान चलो गे वदिये आओ बुझ्ये तब बच्चो आज दी बुझारत है चिट्टी जही हडडी तर्ती विच गड़ी हाँ जी बच्चो देखो चिट्टे रांग दी हड़ी है तर्ती दे वेच गड़ी जानदी है ता इस दा सई उत्तर है मूली हाँ जी देखो राजे ये चिट्टे रांग दी हुंदी है एक हड़ी दी तरह हुंदी है ते इसनू तरती देविच गड़्या जान्दा है चलो गेवद ये आज़ दे शबद तब बच्चो आज़ दा पहला शबद है रीच रीच हुन्दा है पोंचना आज़ दा दूज़ा शबद है राइड राइड हुन्दा है स्वारी आज़ दा तीज़ा शबद है स्माइल हुन्दा है खुश आज़ दा चोथा शबद है क्लैप ताडी आज़ दा पंज़वा शबद है रेस्ट रेस्ट हुन्दा है अराम